अगर आपको अपने किसी भी iPhone में व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन में प्रॉब्लम आ रही है, व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन सही से वर्क नहीं कर रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जानते हैं। ये वीडियो मैं बहुत ही रिसर्च करके बना रहा हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए। सबसे पहले यहाँ पर हमें कंट्रोल पैनल को नीचे लाना है और ध्यान देना है कहीं ये डू नॉट डिस्टर्ब मोड तो नहीं ऑन है। सबसे मेन रीज़न होता है do not disturb mode on होता है, इसलिए व्हाट्सएप की नोटिफिकेशंस नहीं आती है या फिर उसमें कोई प्रॉब्लम आती है। तो डू नॉट डिस्टर्ब मोड यहाँ पर हमेशा बंद रखें, ठीक है। सबसे पहले आप iPhone की सेटिंग्स में जाएं, स्क्रॉल करें नीचे, नोटिफिकेशन पे क्लिक करें, नीचे आए और व्हाट्सएप की एप्लीकेशन को ढूंढ लें। ये रहा व्हाट्सएप, क्लिक करें। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, शो प्रीव्यूज। यहां पर देखिए, अभी मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। अब यहां पर मैं अपने दूसरे फोन से अपने iPhone के व्हाट्सएप में एक मैसेज करता हूं। तो देखिए यहां पर मैसेज आया, बट सिर्फ नोटिफिकेशन लिख कर आया, मैसेज किसने भेजा है वो सब लिख कर नहीं आ रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहां पर आपको शो प्रीव्यूज पे क्लिक करना है और ऑलवेज डिफॉल्ट ये रखना है एंड ये बैक करें। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज, यहां पर नीचे आए व्हाट्सएप नोटिफिकेशन सेटिंग्स में, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर क्लिक करें। अब आप यहां पर पहुंच जाएंगे। इसके बाद नीचे आए, यहां पर भी शो प्रीव्यूज ऑन जरूर रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसे ऑन कर लें, ठीक है। और ये करने के बाद 80% लोगों की प्रॉब्लम सही हो जाएगी, बस बाकी वो लोग रह जाएंगे जिनको अभी भी प्रॉब्लम आ रही होगी नोटिफिकेशन में, जिन्होंने फेस आईडी लगा के रखी है। यहां पर देखिए इस तरीके से व्हाट्सएप में लॉक लगा के रखा है, फेस आईडी लगा के रखी है। तो आपको अपनी फेस आईडी हटानी होगी व्हाट्सएप से। तो यहां पर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे and don't required face ID कर देंगे। अब यहां पर मैं आपको मैसेज भेज के दिखा देता हूं। यहां पर मैसेज आएगा माई सेकंड नंबर, और मैंने क्या भेजा मैसेज, हाय।